बाइज वेरी गुड मॉर्णिंग वेलकम टु वाइफा स्टेड़ी चेंजिंग दा वे उफ लर्निंग मैं साहिल खनेरोल आपके सामने प्रजेंट कर रहा हूं अब रेलवे डू नहीं और आज हम पढ़िंगे टाइम एंड वर्क तो समय और कार्रे हमारा टॉपिक है तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जूड जाएं है ना इससे क्या होगा कि मैं आपको एक एक कंसेप्ट समझाने वाला हूँ कि सिर्फ दो चीजों से आप इस पूरे चैप्टर के टफ से टफ कोशन को लगा सकते हो ये मेरी गैरंटी है डेफिनेटली आपको बस चीजे समझनी की जरुवत है अरिथमेटिक में जितने भी मैंने अंक गणित के चैप्टर आपको कराए है सिर्फ और सिर्फ समझिये कि पर्सेंटेज किस काम आता है टाइम एनवर किस काम आता है प्रॉफिट एंड लॉस किस काम आता है बहुत आसान हो जाएगी अरिथमेटिक बस हमें अंडेस्टेंडिंग बनानी है मैथ के साथ अपनी किलियर गाइस जी हाँ तो सब लोग जुड़ जाएं और बहुत अच्छे से आज हम पढ़ने वाले है ठीक है तो जैसा कि ये चैप्टर है समय टाइम एनड वर्क ये है अब मेरी बात आप सुनक धान से ये काम है आपको कोई काम करना है ठीक है कितने समय में करना है वो समय क्या हो सकता है आपके दिन हो सकते हैं आपके आवर हो सकते हैं मतलब भई वो समय दिन में भी हो सकता है घंटों में भी हो सकता है तो मैं आपसे कहूं कि आप एक दिन में दो बुक पढ़ रहे हैं तो चार दिन में कितनी बुक पढ़ेंगे जल्दी बताईए छोटा सा लॉजिक है और इसी पे बेज़्ड पूरा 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 चैप्टर इसी पे बेज़्ड है मैंने बोला आप एक दिन में दो बुक पड़ रहे हैं तो आप एक दिन में दो बुक पड़ रहे हैं कितनी बुक पड़ रहे हैं? दो बुक तो ये आपकी क्या हो गई, ये आपकी हिम्मत हो गई, आपकी छमता हो गई, तो यही आपकी क्या है, efficiency है, यही आपकी efficiency है, ठीक है, तो आप जब एक दिन में दो बुक पढ़ रहे हैं, तो चार दिन में कितनी पढ़ेंगे, आठ बुक पढ़ेंगे, चार दिन में कितनी बु करोगे तो आपका वर्क आजाएगा कैसे आजाएगा देखो देखो कैसे आएगा चीजे समझो बस इसी फॉर्मूली पर पूरा पूरा चैप्टर बेज्ट है आप इसको अगर ढंक से समझ लोगे चीजे क्लियर कर लोगे तो बहुत आसान हो जाएगा देखो efficiency आपको time ले दिया बड़ाबर work कर दिया । जरल ये क्यों आया ये efficiency क्या होती है कारे चमता होती है efficiency क्या होती है आपकी कारे चमता होती है आपकी कारे चमता क्या थी आप एक दिन में दो बुक पड़ रहे थे तो ये आपकी क्या है कारे चमता कारे चमता हमेशा एक दिन की calculate होगी ठीक है जो आपकी efficiency होगी वो एक दिन की calculate होगी और आपका जब अगर उस time से गुणा करोगे तो आपका total काम आजाएगा आपका total काम आपके सामने आजाएगा clear है? यह चीज clear हो गई यहाँ पे अब आपके सामने एक छोटा सा example रखता हूँ एक छोटा सा question रखता हूँ कि आपके पास 60 काम है आपके पास 60 काम है आप 3 काम एक दिन में करते हैं 3 काम पर दिन ठीक है तो 3 work पर दे कर रहे हैं तो आप कितने दिन में काम खतम करेंगे यह बताएगे आप कितने दिन में 60 काम करेंगे तो सीधा सा logic है बस सीधा सा logic यह है कि 3 काम परतिदिन करना तीन काम प्रति दिन करना ये आपकी छमता है ये आपकी efficiency है कि आप तीन काम परड़े कर रहे हो और आपको 60 काम करना है तो आपको दिन निकालने है कि मैं कितने दिन में करूँगा तो आप क्या करोगे 60 में 3 का भाग दे दोगे और करना भी तो यही है efficiency गुणा time बराबर वर्क होता है वर्क आपका 60 है कारे छमता efficiency कितनी आपकी 3 है और आपका दिन कितने आ जाएंगे तो आप कितने दिन में काम कर दोगे 20 दिन में इस पूरे के पूरे काम को कर दोगे किलियर हो रहे हैं आप तक अच्छा लगेगा पूरा chapter समझ में आएगा बशर्ति कि आप जुड़े रहें पूरे के पूरी वीडियो ध्यान से देखें और एक एक चीज को समझें किलियर है गाईस अच्छा लगे तो लाइक जरूर करते जाना जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं एक दिन में मतलब मैंने इसकी efficiency लिख दी efficiency लिख रहा हूँ छम्ता लिख रहा हूँ इसकी ये तीन काम कर रहा है और ये दो काम कर रहा है ये तीन काम कर रहा है ये दो काम कर रहा है कलियर है ये efficiency है इसकी छम्ता क्या है ये एक दिन में तीन काम करता है ये एक दिन में दो काम करता है ठीक है तो मान के चलो 50 रुपे हैं इनके पास तोटल कितने रुपे हैं 50 रुपे हैं तो इसको कितने रुपे मिलेंगे इसको कितने रुपे मिलेंगे जल्दी से बता दो तोटल 50 रुपे करेगा पैसे भी तो उसी को उतने मिलेंगे जो 50 रुपे है वो आपके तीन अनुपात दो में बिवाजित हो गए ठीक है तीन अनुपात दो में बिवाजित हो गए क्लियर है क्लियर है न हाँ तो सीडी सी बात है एफिशेंसी डेस की रिवर्स होती है ये कोई बड़ा कंसर्ण नहीं है जब कोशन करेंगे सब कुछ किलियर होगा तो आपको पता लगए अब 30 रुपे और 20 रुपे मिलेंगे तो मैं ये कह दूँ कि जो आपका पैसा है जो आपका रुपीज है, मतलब मजदूरी वाला चैप्टर, समय, कार्य और मजदूरी, ये भी इसी के अंदर सम्मिलित है, हमें कुछ भी अलग से पढ़ने की जरुवत नहीं है, सब इसी से हो जाएगा, बस आपको छमता निकालने की जरुवत होती है, क्लियर है, चलिएगा अब मैं आपके सामने एक और चीज रख देता हूँ, ये आपके चैप्टर किलियर हो रहा है, इसके बाद आपको कोशन लगाने है, और इतने कोशन कराऊंगा, कि एक एक कंसेप्ट किलियर होगा, मज़ा आएगा, और खुदी क्या दोगे कि सर्फ चैप्टर समझ में आ ग W1 और R1, ये क्या है मैं सब बताऊंगा, किलियर है, बराबर M2, D2, H2, W2 और R2, ये एक दूसरा फॉर्मूला है, ये सिर्फ एक फॉर्मूला नहीं है, ये आपके दिमाग में चीज सेट करने के लिए है सब चीजे, देखो कितना शांदार है, मैं आपको चीजे बता देत W1 आपके क्या है, दिन है, देज है, ठीक है, देज है, और ये आपका क्या है, H1 क्या है, आवर है, आवर, मतलब घंटे, मतलब सीदी सी बात है, कोई काम ये भी तो हो सकता है, चार दिन, चार गंटे, एक गंटे में, मतलब एक दिन में चार गंटे काम कर रहा हो, तो इस व रहे है आपका और आरवन क्या है रुपिया पैसा ठीक है रुपीज तो देखो यह फॉर्मुला सबसे ज़्यादा जरूरी है अब आपके सामने यह फॉर्मुला आया कैसे यह बताता हूं देखो M1 मतलब किसी की efficiency किसी की छमता M1 मतलब किसी की छमता D1 मतलब उसका time अब time दिन में भी हो सकता है और गंटे में भी हो सकता है तो उपर ही आएगा दोनों भाई गुणा तो हो रहे है efficiency गुणा time efficiency गुणा time क्लियर है क्लियर है अब आपके सामने वर्क यहां था वर्क यहां पे था जो कि एक आदमी का है M1 अलग आदमी है और M2 अलग आदमी है M1 अलग आदमी है M2 अलग आदमी है M1 अलग आदमी है M1 D1 H1 W1 R1 W1 आपका क्या होगा नीचे आपका कार्रे हो जाएगा अब इसी तरीके से इसमें भी वही चीज आजाती है तो ये जो फॉर्मूला है इसी से बना है efficiency गुणा time upon work efficiency गुणा time upon work और आपको पता है रुपिया भी इसी के अनुपात में बढ़ता है तो साथ के साथ आपका मजदूरी वाला chapter भी complete हो रहा है question हम सारे करेंगे tension बिलकुल भी मतलेना नहीं समझ में आ रहा है question करेंगे तब समझ में आएगा चलें अपने चीजे समझते है ठीक है? चले अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना आप एक question दे रहा हूँ कि इस पे question कैसे बनता है question कैसे बनता है देखो पहला question ये है कि 20 आदमी एक काम को 10 दिन में करते हैं और तो 30 आदमी 30 आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे? बताओ 20 आदमी एक काम को 10 दिन में करते हैं तो M2 कितना है? 30 है 30 आदमी एक काम को कितने दिन में करेंगे? तो आपका question mark आपको निकालना है direct answer आ जाएगा, यह इसलिए use होता है, है ना, direct लगाईए आप, comparison करना हो दो चीजों में, तो यह formula लगता है कि एक आदमी इतना काम कर रहा है तो कितने दिन में होगा एक आदमी इतना काम कर रहा है तो कितने दिन में होगा clear है, तो आपका हाँ, ठीक है तो यहाँ पर आपका answer कितना आ जाएगा 0 से 0 चला गया, 20 बटे 3 दिन में वो अपना काम कर लेगा दूसरा आदमी, clear है, 20 बटे 3 आ गया, अब चीजे समझते हैं, अब इसके आगे क्या होता है, यह समझो, इसके आगे क्या चीजे हैं, अगर मैं आपसे बोलो कि एक आदमी, एक चो पहला आदमी है, वो 40, 40 दिन में 2 आवर काम करके, 40 दिन में 2 आवर काम करके, 40 दिन में 2 आवर काम करके, 30 काम करता है, एक आदमी है, 40 दिन में 2 आवर काम करके, 30 काम करता है, तो दूसरा आदमी, दूसरा आदमी, 20 दिन, ठीक है, कितने घंटे काम करे कि वो 60 काम कर ले, 20 दिन कितने घंटे काम करे कि वो 60 काम कर ले, तो आपको पता है, एक एक आदमी है दोनों, तो हमें टेंशल लेने की जरुवत नहीं है, फॉर्मूला यही लगाना है, तो कैसे लगाओगे देखो, हाँ, तो कैसे लगाओगे, सब चीजे वही करने वाले हैं देखो मेरे दोस्तों 40 मतलब एक आदमी है तो एक आदमी है तो एक ही रखो 40 दिन में 2 घंटे डेली काम कर रहा है तो कितना काम कर रहा है 30 काम कर रहा है M1, D1, H1 upon 30 बराबर M2 1 ही है, D2 कितना है 20, यह आपको निकालना है कितने घंटे अगर दिन में काम करे कि उसका 60 काम पूरा हो जाए ठीक है उसका 60 काम पूरा हो जाए तो अब इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा इतने घंटे प्रती दिन उसको काम करना पड़ेगा इतने घंटे उसको प्रति दिन काम करना पड़ेगा अगर सब को समझ में आ रहा है तो मैं उम्मीद करता हूँ 2000 लोग देख रहे हैं सब कुछ किलियर होगा एक एक चीज समझाऊँगा गारंटी है यह चैप्टर नहीं समझ में आए तो ठीक है देखो अब इसको आराम से सॉल्व कर लो यह आपका 0 सी 0 गया 3 दूनी 6 और 20 दूनी 40 यह आपका आगया 8 घंटे प्रति दिन उसको काम करना पड़ेगा इस वाले बंदे को 8 धिन प्रति दिन काम करना पड़ेगा तब इसका काम पूरा होगा इसके बराबर तो ऐसे कोशन इसमें आपके बनते हैं और मैं बता रहा हूँ सारे कोशन आप आसानी से कर पाओगे तो दौनों चीज़े समझ में आगई आपको दौनों चीज़े समझ में आगई कि दौनों फॉर्मूलों में क्या अंतर होता है और किस तरीके से हम इन चीजों को निकालते हैं अब एक और चीज़ समझ जाता हूँ जो आपके सारे कोशन में काम आएगा लगभग दो टाइप के कोशन बनते हैं सिर्फ बाकि सारी चीज़े किलियर हो जाएगे ठीक है अब जबी भी आप कोशन करेंगे जबी भी आप कोशन करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या लिखा जाएगा आपके लिखे जाएगे value कि जो जो ऐसे A काम कर रहा है B काम कर रहा है ऐसे लिखा जाएगा इसके यहाँ पे क्या लिखा जाएगा days लिखे जाएगे यहाँ पर क्या लिखा जाएगा कि कितने दिन में A काम कर रहा है कितने दिन में B काम कर रहा है अब वही काम करेगा मेरी बास समझ रहे हो कि A किसी काम को कोई भी काम हो सकता है किसी काम को इतने दिन में करता है B किसी काम को इतने दिन में करता है क्या होगा, टोटल वर्क होगा, यह जो चीज बता रहा हूँ ना, यह आसान नहीं दिख रही होगी, लेकिन बहुत जादा आसान है, बस एक बार समझ लो, मेरी गारंटी यह गलती नहीं होगी, ठीक है, और जो यहाँ पे आपकी चीज निकल के आने वाली है, मेरी बात साध् जल्दी से क्विकली सब आंसर दो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, बहुत बढ़िया, यहाँ पे आपकी आएगी कि efficiency मतलब कारे चमता, और दिमाग में जिंदिगी में हमेशा याद रखना, कारे चमता एक दिन की calculate होती है, आज मैं चाहे कितनी भी speed से चल रहा हूं, मैं कितनी भी speed से चल रहा हूं, लेकिन मेरी हिम्मत कितनी है, कि मैं 60 km प्रती घंटा चल सकता हूं, तो हमेशा एक घंट का कैसे पता लगेगा कि एक कितने दिन में कितना काम कर रहा है, तो आपको total work में जो कि इन दौनों का LCM होगा, तो यहाँ पे आपकी इसकी कारे चमता आ जाएगी, ठीक है, कारे चमता आ जाएगी, तो यह आपका performa है पूरा, साधरित करने वाले हैं, और जो दूसरा type था N1D1 वाला, उसके question भी मैं आपको साथ के साथ कराते चलूँगा, और rupees वाले भी कराते चलूँगा, तो अब सब तयार हैं, तो मुझे बता दें, सब बता दें कि सरम तयार है, question करने के लिए आप question कराईए, एक-एक concept से concept समझेंगे, answer आप भी दोगे, मैं भी दोगा, तो जल्दी से सब पिन कर दो, मज़ा आ रहा है, तो सब लाइक कर दो एक साथ, चलिएगा, जल्दी से बताएं सब लोग, चलिए बहुत बढ़िया, got it guys, जो लोग कह रहे हैं सर्फ फास्ट पढ़ाओ दें कि concept सबसे जरूरी होता है, concept एक बार समझ लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, buffering नहीं हो रही है guys, सब ओके है, refresh कर लें अपने page को guys, है ना, कोई buffering नहीं है, सब ठीक है, चलिएगा, चलते हैं अपने question number 1 की तरफ, question number 1 की तरफ चलते हैं, इसको answer दें, चलिए, refresh कर लें अपने page को, सब done है guys, ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपने page को refresh कर लें, चल गया है, अब, done है, सब कुछ ठीक है न दोस्तों, जी हाँ, चलिएगा, question आपके सामने आ चुका है, पहला question करते हैं, पहला question करिए, और सब लोग answer दीजिए, ready guys, बहुत बड़िया, सब लोग answer दें, पहला question आपके सामने आ चुका है, देखो, अब मैंने क्या बोला था, कि जो A और B है न, वो quantity है, मतलब जो लोग काम कर रहे हैं, जो कुछ भी काम कर रहे हैं, उससे हमें फरक नहीं पड़ता, आप और मैं है A और B, या फिर कोई और है, कि दो आदमी हैं, एक तरीके से person हैं, जो काम कर रहे हैं, जो दिया गया है particular, ओके, हाँ, तो चलते हैं, पहला question आपके सामने आ चुका है, ए, किसी काम को 6 दिनों में करता है, तो मैंने क्या बोला था, दिन ही हाँ लिख दो, A किसी काम को 6 दिनों में करता है, ये days हो गए उसके, ये days हो गए, ठीक है, क्या बोला गया, B, 9 दिनों में करता है, तो देखो, काम वही है, A किसी काम को 6 दिनों में करता है, और B, 9 दिनो करता है तो हमने क्या निकाला कि हम दोनों कान अगर LCM के बराबर होगा ऊहल इस सीखोना हो जाएगै यहां पर मेरी कारेच शहंता जो मेरी efficiency है वो क्या आजाएगी मेरी efficiency आजाएगी 6 नाम 54 और 9 छी की 54 मेरी बात समझ में आई कि हमेशा आपको divide करके ही देखना है ये जरूरी नहीं है कि उल्टा हो जाएगा जरूरी नहीं है अलग भी हो सकता है वो LCM पर depend करता है कि लियर है तो आपको हमेशा डिवाइड करके देखना है कि 54 में 6 का डिवाइड जाएगे तो efficiency मतलब कारे चंता ये आ गई अब क्या बोला गया है दौनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे है ना काम कितना है मारा टोटल वर्क कितना है 54 तो आपको पता है efficiency गुणा अगर आपको time निकालना है तो वो work के बराबर होता है तो आपको time निकालना है तो work upon efficiency चंता कारे अपोन चंता और चंता किसके आएगी दोनों की मिला कर पूछा है ना काम कितने दिन में करेंगे तो work आपके पास 54 है और आपकी छमता कितनी है, 9 और 6, 15 ठीक है, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, हाँ तो यहाँ से मैं आपको निकाल लूँगा, आंसर इसका 18 बटे 5, जो की हो जाएगा 3.6 days 3.6 days clear है, 3.6 days समझ में आया, सब कुछ समझ में आएगा, बस आप यह देखो कि किया क्या है, दुबारा से समझा रहा हूँ कि A और B दो बंदे थे A 6 दिन में कर रहा है A कोई काम को, काम हमें नहीं पता काम हम निकालेंगे कैसे इन दौनों दिनों का LCM दे के clear है, दौनों दिनों का LCM यहीं कहीं निकाल ली, इसकेबार दोनों मिलाकर कितने दिन में कर रहा होоловेंगे, यह निकाल लिया अब मान के चलो, अब मैं आपके सामने कोशन रख रहा हूँ, मान के चलो इस चीज़ को कि आपके सामने work दे दिया होता ठीक है, कि भाई A 54 काम 6 दिन में कि सारा डिवाइड का खेल है है ना किलियर है यहां तक समझ में आ रहा है सब लाइक करते चले मज़ा आएगा है ना LCM 18 भी ले लो LCM 18 भी ठीक है 18 ले लोगे तो भी भड़ी आए 18 लेके देख लो 18 लोगे तो यहां पर डाइरेक्ट आ जाएगा तो 6 ती 18 और चोरी 6 ती 18 और 9 दुनी 18 तो यहां पर कितना आ गया 18 भटे 5 आ गया डाइरेक्ट 18 भटे 5 तो बात तो वही है बात तो वही है आंसर तो वही आने वाला है तो मैंने आपको दोनो तरीके से बताया है कि यहां पर आप 54 ले लो या फिर 18 लेलो आपकी मर्जी है कोई आपको नहीं रोकने वाला आंसर हमेशा सेम आएगा तीक है दौनो चीज़े केलियर हो गई चलें अपने अगले कोशन की तरफ चलेंगा अगला कोशन देखें कोशन नमर सेकिंड देखें कोशन our second करें बहुत अच्छे से करेंगे हर एक Q blockchain को Q allocation क्या कह रहा है कि A, एक काम को 15 दुनों में करता है तो भॉछ साब A की बात की गई है काम कितने दुनों में करता है 15 दुनों में करता है क्योंकि मुझे याप दिन लिखनें ये रोज-रोज लिखने की जरुवत नहीं है कि दिन लिखने हैं आपे, दिमाग में जब कोशन करोगे, सब सैट हो जाएगा, ठीक है, और जल्दी कर पाओगे, A, एक काम को 15 दिनों में करता है, B, 20 दिनों में कर सकता है, तो इन दौनों का LCA मेरे पास क्या आजाएगा, 60 आजाएगा, जो की मेरा टोटल वर्क है, जो टोटल वर्क है मेरा साथ, इनकी छमता कितनी आजाएगी, 15 का भाग 60 में दोगे, तो 4, और 20 का भाग 2 के 60 में, तो 3, तो ये इनकी छमता आगई, अब क्या बोला गया है, अब ध्यान से सुनना, चीजें लेंगेवेस पे बेजड हैं, सारी भाषा पे बेजड हैं, जो कोशन में लिखा हुआ है, वो ध्यान दो, यहां तक आपने किलियर कर लिया, कि आपकी इफिशेंसी आ गई, यहां पे आपकी छमता आ गई, किलियर है चार दिनों तक एक साथ काम करते हैं, पहले क्या बोला गया, चार दिनों तक एक साथ काम कर रहे हैं, तो यह एफिशेंसी क्या होता है, एक दिन का काम होता है, आपको पता है न, तो जल्दी से मुझे बताएं, सर हमें पता है, कि एफिशेंसी हमारा एक दिन का काम होता है, तो एक दिन में बंदे कितना काम कर रहे हैं दौनों मिलके साथ काम कर रहे हैं मतलब चार और तीन साथ काम एक दिन में हो रहा है साथ काम एक दिन में हो रहा है क्योंकि इनकी छमता ही ही है तो क्या बोला कि यदि वे चार दिन तक एक साथ काम करें तो मतलब मैं कह दू कि चार दिन तक काम किया है तो 28 काम मेरा complete हो चुका है 28 काम तो मेरा हो चुका और total काम कितना है मेरे पास 60 है total काम मेरे पास 60 है 28 काम मेरा हो चुका है क्योंकि दौनों ने मेरे का 4 दिन तक काम किया है अब मेरे पास काम कितना बचा, अब मेरे पास कितना काम बचा, तो काम का कितना भाग बचा हुआ है, काम कितना बचा है, 32, 28 काम हो चुका है, 60 टोटल काम था, तो 32 काम बचा, और ये काम का कितना भाग है, तो 32 बटे 60 कर दो, तो यहां से मैंने काट दिया, इसको 4, 32 और 15, 64, कि 68 बटे 15 आपका answer आजाएगा चीजे clear हो रही है मेरे भाईयों मेरे दोस्तों मेरे को बताओ कि आप से कुछ नहीं पूछा उसने आप से बस इतना सा पूछा है कि काम का 28 काम तो आपने कर लिया टूटल 60 में से बचा कितना भाग 32 काम बचा हुआ है वो किसका है 32 वो किसका है वो 60 का ही तो है टूटल काम का कितना भाग बचा हुआ है 32 बचा हुआ है किसका 60 का तो 8 बटे 15 भाग 60 का बचा हुआ है clear है guys तो जल्दी से लाइक करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है मज़ा आएगा सारे कोशन आप ही करोगे आपका आज यही काम है कि जितने भी टाइम इन वर की कोशन है एलिमेंटी टफ कोशन मैं कराऊंगा दिक्कात आए तो घबराना नहीं है मैं सारे कोशन आपको करवाने वाला हूँ किलियर है चलिएगा चलते हैं अब अपने अगले कोशन की तरफ कोशन नमर थर्ड कोशन नमर थर्ड की तरफ मूव करते हैं उस कोशन का आंसर दें चलिए कोशन नमर थर्ड देखें कोशन अब थड़ क्या बोल रहा है अच्छा कोशन है ध्यान से करना है समझोगे तो बहुत आसान हो जाएगा नहीं समझोगे तो दिक्कत आएगी लेकिन मैं समझा के रहूँगा देखो A. एक जमीन का 2 बटे 5 भाग 6 दनों में ठीक है B. जमीन का 1 बटे 3 भाग 10 दनों में काट सकता है A. और B. एक साथ काम करके 4 बटे 5 भाग जमीन को कितने दनों में काटेंगे तो करिए इस कोशन को करें ठीक है? देखो अब आपके सामने ही कोशन आ गया कोशन नम्बर थड तो मैंने देखा कि A. एक काम का 2 बटे 5 भाग तो देखो कभी भी आपके सामने बिन वाला भाग आ जाए कि किसी काम का 2 बटे 5 भाग किसी काम का 1 बटे 3 भाग यही बूला है ना? कोशन देखो मैं भी आपके सामने लिख रहा हूँ कि किसी काम का दो बटे पांच बाग, किसी काम का एक बटे तीन बाग, मुझे नफरत है इन फ्रेक्शन से, मैं क्या करता हूँ, कि काम मैं ऐसा मानूंगा, मैं अपना काम ऐसा मानूंगा, जो पांच और तीन दौनों से कट जाए, नीचे वालों से दौनों से कट जाए, तो म मैंने ब lounge लिया कि 15 काम मेरे पास मेरे पास कितना काम है 15 काम है किउयो सकते हैं मर्जी से क्यूं कि वह सब держishe जाता है अगर 6 भी मान के चलो गे 15 X णो भी 3क्ट याइगा आपको दिमार्ख यह लगाना पड़ेगा कि 2 बटे 5 भाग यह गोपने चाहिए clear है clear है दोस्तो जी हां तो अब आपके सामने 15 भाग कंपदरे काम आ गया अब आपसे क्या बोला गया है कि A एक जमीन का 2 बटे 5 भाग 6 दिन में करता है तो 2 बटे 5 भाग मतलब तो मतलब 6 भाग तो 3 दोनी 6 भाग आपका कितने दिन में कर रहा है छे दुनों में कर रहा है, ठीक है, तो एक ही छमता कितनी आ गई आपके सामने, एक ही छमता आ गई, एक ही छमता एक आ गई, भाई, छे भाग, छे दुनों में कर रहा है, तो एक ही छमता एक आ जाएगी ना, कितनी हिम्मत है, एक दिन में एक ही तो काम कर रहा है, और एक दिन कितना होता है 5 तो B क्या कर रहा है 5 भाग 10 दिन में काट रहा है 10 दिन में काट रहा है तो 1 दिन में 1 बटे दो तो B की छमता कितनी आ जाएगी 1 बटे दो 1 दिन में 1 बटे दो A की 1, B की 1 बटे दो अब आपसे क्या बोला गया है कि A और B साथ, एक साथ काम करके चार बटे पांच भाग को कितने दिनों में काटेंगे तो चार बटे पांच भाग कितना हो जाएगा पंद्रे का, पंद्रे का चार बटे पांच भाग कितना हो जाएगा पांस तिया पंद्रा, बारा भाग बारा भाग ए और भी दौनों मिलकर तो एक और आधा देड़ मतलब तीन बटे दो का भाग दे दो तो यह आपका आंसर आजाएगा आठ दिन में काटेंगे किलियर है? किलियर हो रहा है मुझे सब बताएं सब बताएं मुझे कोई दिक्कत किसी को किसी भी कोशन को हमें हवा नहीं बनाना है किसी भी कोशन को हमें हवा नहीं बनाना है देखो कितनी आसानी से हमने तीन लाइन में एक कोशन किया है आप बिना पैन पेपर के कर सकते थे जो नए बच्चे है मैं उनसे कहना चाऊँगा 2 बटे 5 भाग, 6 भाग हो गया, 6 भाग 6 दिन में कर रहा है, तो 1 दिन में कितना करेगा, 1, तो इसकी चमता हो गई, ठीक है, बी पांच भाग मतलब बी कितना था एक बटे तीन था न तो एक बटे तीन पंदरे का कितना हो जाएगा पांच पांच भाग दस दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा एक बटे दो अब दौनों की कारे चमता हमारे पास है दौनों की कारे चमता हमारे पास है तो आ चलते हैं अपने question number 4 की तरफ question number देखिए अच्छा लग रहा है तो जुड़े रहें सारी चीज़े clear होंगी या ना कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो ना clear हो आप बशर्ते की चीज़े से जुड़े रहें ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक share करें और आपको मैं बता देना चाहूँगा कि Wi-Fi Steady का test series धमाका आपके सामने चल रहा है तो उसका एक दिन निकल चुका है कल तो सिर्फ आपके पास दो दिन शेश हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उठा सकते हैं Wi-Fi Steady test series का क्योंकि High Price, Minimum Price में इस ताइम बिक रही है test series चलिएगा Clear है? चलते हैं अगले कोशन की करें अगले कोशन को करें सर कोशन No.4 करें कोशन No.4 करें आंसर भी आ चुका है 1 by 6 बहुत बढ़िया कोशन No.4 क्या कह रहा है? कि A एक काम को 18 दिन में खतम करता है A है जो एक काम को 18 दिन में खतम करता है ठीक है? B उसी काम को A द्वारा किये गए समय के आदे समय में खतम करता है तो B 18 दिन में खतम कर रहा है तो B कितने में करेंगा? 9 दिन में? भाई यही तो बोला है A एक काम को 18 दिन में खतम करता है B उसी काम को A द्वारा लिये गए समय 18 दिन के आधे समय में खतम करता है एक साथ काम करके वे दौनों एक दिन में कितना भाग काम खतम करेंगे तो मैंने क्या ले लिया इनका LCM ले लिया, total work ये दिन आ गए हमारे, तो यहां पे आ जाएगा efficiency छमता, ठीक है तो कितने दिन में करेंगे भाई क्या बोल रहा है कि एक साथ काम करके वे दौनों एक दिन में कितना भाग करेंगे तो एक दिन में कितना कर रहे हैं तीन, किसका? 18 तो एक बटे 6 आपका answer आजाएगा, एक बटे 6 भाग वो एक दिन में करेंगे, क्योंकि एक दिन में वो कितना काम कर रहे हैं तीन काम ही तो कर रहे हैं और तीन काम टोटल का अठारे का भाग दे दो एक दिन में वो टोटल का एक बटे छे भाग ही तो करेंगे clear है clear है clear है मेरे भाईयों चीजे clear हैं देखो कोई यह समझ रहा है कि sir हमें जो तीसरा कोशन नहीं समझ में आया हिम्मत अगर हार गए न तो मैथ नहीं आने वाली मैंने समझा दिया आपके सामने वीडियो है दुबारा देख लिए लेना है तो यह सारी चीजे करने पड़ेंगे clear है जी हां तो answer आगया आपका एक बटे 6 clear चलते हैं अपने अगले question question number 5 की तरफ question number 5 को cover करें और जल्दी से उस question का answer दें question number 5 question number 5 आपके सामने आ चुका है इस question का answer दें उम्मीद करता हूँ आप सबको सब चीजे clear हो रही है और अच्छा लग रहा है तो like करते चलें दोस्तों जिन्होंने अभी तक नहीं किया है अगर सारी चीजे समझ में आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं है सब चीजे समझ लो और कल भी आपके सामने खतरना खतरना question आएंगे तो आज अगर आपको देखिए मैं आपसे यह कहता हूँ कि अगर इमानदारी से पढ़ना चाहते हो ना आपने time and work पढ़ा question लगाए घर पे अगर आप इस तरीक से practice करोगे तो ही selection होगा यह नहीं पढ़के छोड़ दिया ऐसे काम नहीं चलने वाला ठीक है understand okay अगला question आगया है question number 5 इस question को करें कि A और B किसी काम को 12 दिन में कर सकते हैं तो देखो A और B दौनों मिलकर कर रहे हैं तो A और B किसी काम को 12 दिन में ठीक है तो A, B, C एक साथ काम करें तो कितने दिन में खतम करेंगे तो कैसे करना है अब वहीं काम करना है तीनों का LCM लेलो अब तीन जने आ गए दो-दो के pair में आ गए तो कोई फरक नहीं पड़ता इन यह दिन है आपके यहां पे LCM आ जाएगा आपका 60 यह आपका क्या है टोटल वर्क है तो आपको यह पता है यहां पे आ जाएगा 5 यहां पे आ जाएगा 4 और यहां पे आ जाएगा 3 क्या कर रहा हूँ मैं कुछी नहीं कर रहा 12 में भाग दे दिया 15 में भाग दे दिया और 20 का इसने भाग दे दिया केलियर है छलिएगा सी ब्राबर rob . विज्म नहीं पता है कि आपको तीनों मिलकर कितने दिन में काम करेंगे एहे तो निकालना है तो मतलब A plus B plus C का मान निकालना है आपको कुल मिला के तो मैं यह कहता हूँ कि इन सब को जोड़ोगे तो A दो बार आ रहा है B भी दो बार आ रहा है C भी दो बार आ रहा है तो 2 A plus B plus C हो गया न बराबर ये किस के बराबर है 5, 4, 9, 3, 12, 12 के बराबर है तो a plus b plus c की कारच हम तक कितने आजाएगि च्छे और यह तीनो मिलकर एक दिन में 6 काम कर रहे हैं तो 60 काम कितने दिन में करेंगे 60 बटे 6 करदो 10 दिन में आपका काम आजाएगा 10 दिन में ये काम कर देंगे केलियर हो रहा है मेरे भाईयों कि लिए हो रहा है, समझ में आएगा, सब को समझ में आएगा, दुबारा बता देता हूँ, कि सर यह आपने कैसे किया, देखो, यह दो-दो की जोडी में है न, हमें अलग-अलग का तो नहीं पता न, हमें अलग-अलग का नहीं पता, निकाल सकते हैं अलग-अलग भी, अलग- A अकेला कितने दिन में करेगा, B कितने दिन में करेगा, C कितने दिन में करेगा, उनके लिए जिनको समझ में आ गया है, जिनको नहीं आए मैं इसको दुवारा से समझा रहा हूँ, कि आपको पता है, वहीं काम किया, ये दोनों अलग अलग दिन में काम कर रहे हैं, टोटल आ रहा है, 2B आ रहा है, 2C आ रहा है, तो 2A, 2B, 2C बराबर 12 इनको जोड़ दिया, तो A प्लस B प्लस C कमान 6 आ गया, इनकी छमता आ गया, क्लियर है, तो देखो, अब मेरे पास आंसर भी आने लग गया है, गर लगातार, तो A अकेला कितने दिन में करेगा, तो जब आपके सा तो तमने तीनों का निकाल लिया, अब हमें अलग-अलग का निकालना है, तो अलग-अलग की छमता निकालो, और टोटल बर्क में भाग देते जाओ, सब कमान आ जाएगा, तो C बराबर तो आगया आपका 1, और B बराबर कितना आ जाएगा, इसी मान में, B और C कमान रख़ यहां पे, तो B बराबर आजाएगा आपका 3, तो A अकेला कितने दिन में करेगा, 2 का भाग दे दो, 30 दिन में करेगा, B अकेला कितने दिन में करेगा, 20 दिन में करेगा, और C अकेला 60 दिन में काम करेगा, क्लियर है, हाँ, तो A का मान 2, B का मान 3, C का मान 1, यह इसकी क्या है, ये इसकी क्या है छम्ता है तो C साथ में करेगा, B 20 दिन में करेगा और A 30 दिन में करेगा अब देखो बड़ा कोशन मन गया, कैसे भी कोशन गुमा ले आपको बस छम्ता निकाल ले हैं, किलियर हुआ मेरे दोस्तों, किलियर हुआ है ना कोशन समझ में आ रहा है, हमने टोटल वर्क निकाल लिया, टोटल वर्क करके हमने तीनों की निकाल ली, अब तीनों से हम एक एक वैल्यू रखके, इनकी इसका मान ये रखो के तो C आ जाएगा, A और B का मान पांच रख दो डायरेक्ट, C का मान आ गया, एक, इसी तरीके से B, C का रख दोगे, तो A का मान आ जाएगा, और C और A का रख दोगे, तो B का मान आ जाएगा, क्लियर है, हाँ, चलिएगा, अब अगले कोशन की तरफ चल रहा हूँ, चलिए, अगले कोशन की तरफ प्रस्थान करते हैं, सारी चीज़े समझ में आएं, यही उद्देश्य है, चलते हैं अब अपने अगले प्रस्थान की तरफ, कोशन नमबर 6, कोशन नमबर 6 करें, और अच्छे से करें, चलिएगा, अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी बात है, चलते हैं अपने अगले कोशन की तरफ, 6 कोशन, ए, एक काम को 4 गंटे में कर सकता है, अब गंटे आगे तो हमें क्या लेना है, हमें तो टाइम से मतलब है, कि ए, एक काम को 4 गंटे में कर सकता है, बी और सी इसी गाम को 3 गंटे में, और ए और सी इसी काम को 2 गंटे में कर सकते हैं, तो बी अकेला इसको कितने दिनों में करेगा, तो क्या करोगे, LCM ले लो, 3 हो का, तो LCM मैंने देखा 12, 12 आ गया, तो आपको किसका निकालना है B अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा तो B की निकालनी है सिर्फ A की आपके पास है 3 A और C की आपके पास है तो यहां से मैं C की निकाल लेता हूँ जब A बराबर आपके पास 3 है और A प्लस C बराबर आपके पास 6 है तो c बराबर कितना आजाएगा 3 आजाएगा c बराबर 3 आगया तो b बराबर आपका a का आजाएगा इसमें रख दोगे मान तो 12 दिन में आपका काम हो जाएगा 12 बटे 1 तो b हमेशा 12 दिन में आपका काम कर देगा अब आ रहे हैं answer clear हो रहा है तो बताते चले और अच्छा लग रहा है लाइक भी करते चले समझ में आना चाहिए एक उद्देश्य ये है बस है ना अभी तो ये शुरुवात है कोशन ऐसे ऐसे करोगे एक एक दो दो लाइन में आंसर देदोगे लेकिन समझना पड़ेगा है ना पहले एक कंसेप्ट को सम चौंबाशी शुकुरवार हमेशा क्लियर है चलें चलते हैं अपने अगले कोशन की तरफ कोशन नमबर 7 को करें कोशन नमबर 7 देखें और इसका आनसर दें ढें में गज इछे अज़र खि guam। सटा है एक काम को च्छे दूनों में खत्म कर सकता है। की वी उसी कांद को बारे दुनों में जबकि बी उसी काम को बारे दुनों में खतम कर सकता है यदि दौनों मिलकर काम करके दौनों दौनों साथ मिलकर काम करके काम खतम करते हैं तो A ने कितना काम किया ये बताइए अब में रुको आप ये कोशन देखिए दौनों साथ मिलकर काम करते हैं तो A ने कितना काम किया तो मैंने यहां देखा इनका LCM कितना है या 12 A एक काम कर रहा है सौरी A दो काम करेगा और B की कि इतनी है एक है ठीक है है ना अब आपसे बोला गया है एने कितना काम किया एने कितना काम किया एने 6 दिन में काम किया है ना यदि दौनों एक साथ मिलकर काम करके काम खतम करते हैं तो एने कितना काम किया है एक साथ मिलकर काम खतम करते हैं एक साथ मिलकर काम खतम करेंगे तो इ निकालोगी तो 4 दिन में आपका काम खतम हो जाएगा total काम क्या किया मैंने 12 बटे 3 कर दिया total work आपका ये है efficiency का भाग दे दिया दौनों मिलकर काम कर रहे हैं तो 4 दिन में हो जाएगा अब A ने कितना काम किया A ने कितना काम किया तो 2 बटे 3 काम इसने किया है, 2 बटे 3, ठीक है, किलियर है, 2 बटे 3 काम इसने किया है, 100% राइट है 2 बटे 3, समझने की जरुवत है, बस समझो, क्या कहा है ये देखो, कि A और B, इतने इतने कर रहे हैं, आपने यहां तक निकाल लिया होगा, LCM आपका total work के बराबर है, 2 काम करेगा, B, 1 काम करेगा, बटे चंगता है, efficiency क्या है, कारे चंगता क्या है, A, 2 काम करेगा, B, 1 काम करेगा, किलियर है, दौनों मिलकर काम, कितने दिन में खतम करेंगी, दौनों की efficiency को जोड़ दिया, 3 दिन, 3 काम हो रहा है, एक दिन में, तो 4 दिन में बारे काम हो जाएगा, complete, ठीक है, अब 4 दिन बारे काम किया, A ने कितना काम किया, यही तो पूछा, A ने कितना काम किया, A ने हमारे 4 दिन तक काम किया, बही दौनों ने 4 दिन तक काम किया, है और एक काम मतलब दो काम एक दिन में कर रहा है तो टोल आट काम कर दिया और वो कितने काम की बराबर बारे बट बारे का भाग दे दो तो गांठे 2 बटे 3 काम इसने कर दिया है। सब्सक्राइब काम इसने कर को चार बजे होती है नमंसर की क्लास SSC CGL CPO की शाम को चार बजे नमंसर की क्लास होती है ठीक है तो वहाँ भी आप मैस पढ़ सकते हैं अगर आपको पढ़ना है तो ठीक है किलियर है चलिए जो लोग कह रहे है स्लो पढ़ा राहूल सिंग मैं बहुत सही स्पीड से चल रहा हूँ मेरे दोस्त कोई भी फास्ट नहीं है अगर आप पहले जोड़े होते हैं तो आपको सब समझने आ जाता लेकिन अब आपको फास्ट इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने सारे कंसेट प्लदी से कोशन नमर एट को करें जी बिलकुल हाड कोशन भी लेंगे लेकिन यह एलिमेंटरी चल रहा है मतलब पार्ट बन है उसी इसाब से कुशन लेने बढ़ेंगे पार्ट टू आएगा जो कल उसमें हम लेवल भढ़ाएंगे कोशन का बहुत अच्छे-च्छे कोशन लेने वाले हैं आप बेफिकर रहे हैं चीजों के लिए आना वो सब मुझे पता है कि किस तरीके से कोशन लेने हैं आपके लिए कोशन लाट आचुका है एऔर भी मिलकर एंपको 20 दिनों में कर सकते हिस अकेला उस काम को 30 दिनों में कर सकता है तो बैकेले उस काम को कितने दिनों में करेंगा जल्दी लेला 30 दिन में एक काम को करता है तो यहां से आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं इसको तो LCM लेलो 30 यहां से आजाएगा 3 यहां से आजाएगा 1 तो B का कारेशन तक कितनी आ गई 2 B की 2 आ गई तो B कितने दिन में काम करेगा 30 बटे 2 मतलब 15 दिन में तो जो आपका 2 आया 30 में भाग दे तो 15 दिन आपका आंसर आजाएगा किलियर है दोस्तों चलें अपने अगले कोशन की तरफ कोशन नमर 9 कोशन नमर 9 देखें अब आगे आपके सामने कोशन नमर 9 और इसको करो तब मैं समझ में आएगा कि आपको समझ में आई हैं सारी चीज़ें कोशन नमर 9 करें और अच्छा लगें बिल्कुल सबसे पहले जो बात है थमसब करते जाएं ठीक है चलेगा A और B किसी कारे को 15 दिन और 10 दिन में खतम कर सकते है ठीक है तो मैं यह कहता हूँ कि टोटल आपका LCM आजाएगा टोटल वर्क 30 यहाँ पे एफिशेंसी 2 यहाँ पे एफिशेंसी 3 मैं यह कह दूँ कि A और B की एफिशेंसी का जो अनुपात है 30,000 रुपे का ठेका लिया था तो आपको यह बताना है कि A का हिस्सा कितना है मैंने आपसे क्या कहा था मैंने यह बोला है आपसे कुछ भी हो जाए चाहे लेकिन आपको जब ही भी पैसे को बाटना है अँख मजदूरी वाली बात आगई ना तो मजदूरी वाला चैप्टर भी इसी में cover up कर देंगे आपके लिए ठीक है और इसके बाद जो चैप्टर आएगा नलवे टंकी वो भी ऐसा ही है लेकिन समझो इस चैप्टर को इसलिए मैं basic कीज़े लेके चल रहा हूँ तो दो अनुपात ती में आपको बाटना है कैसे बाटोगे जब पांच अनुपात बराबर दो और तीम पांच अनुपात बराबर 30,000 है क्योंकि टोटल थेका इतने का है न तो टोटल अनुपात कितना है पांच अनुपात बराबर 30,000 है तो एक अनुपाद बराबर 6,000 और ये कितने है इसका इस्सा कौन सा है दो अनुपाद तो दो रेशो तो एक रेशो बराबर 6,000 है तो दो रेशो बराबर 12,000 और B का कितना हो जाएगा फिर 18,000 तो इसका 12,000 और B का 18,000 किलियर हो गया तो आप पैसे भी निकाल सकते हैं और आपको पता है कि जो ज़ादा काम करेगा उसी को ज़ादा पैसे मिलेंगे किलियर है? तो बिचारे इसकी effuciency कम है, कारे छंटा जिसकी ज़ादा है उसको ज़ादा पैसे मिलेंगे 18,000 रुपे वो हमेशा कारे समता की रेश्यों में डिवाइड हो जाता है पैसा जो होता है किलियर है चले चलते हैं अब अपने अगले कोश्चिन की तरफ कोश्चन नमद 10 कोश्चन नमद 10 देखें जी बिलकुल और राउंडर साब लेवल बढ़ाएंगे सर कोई बात नहीं है ऐसी लेकिन चीज़े किलियर होंगी तभी तो होगा ना सारी चीज़ें पहले ही दिन मैं आपके लिए इतना हाई लेवल लेदू कि आपको कुछ समझ में ना आए तो उसको पढ़ाने का मतलब नहीं है आपके बहुत सारे ऐसे भाई हैं जिनको वे इलिमेंटरी चीज़े पढ़नी है पहले तो पहले जो सीडी होती है वो धीरे धीरे से स्टार्ट होगी कल जो आएगा आपके लेवल काएगा आप भी पढ़िएगा और आप भी भी आप ट्रैक्टिस कर सकते हैं चीज़े समझ सकते हैं चलिएगा चलते हैं अपने कोशन नमबर 10 की तरफ ये दीखी अच्छा कोशन है कर लें इसको एक पुरुष तथा एक लड़के को पांच द हम इधर लिखते हैं इफिशेंस हम इधर लिखते हैं ना यहीं बोला गया है कि पुरुष की कारे चमता लड़के की कारे चमता की दुगनी है ठीक है क्या बोला गया है हाँ लड़का प्रति दिन कितने रुपे कमाता है तो आपसे मैं बोल दूं कि जो 800 रुपे हैं वो नी तक एक साथ काम करने में इतना पैसा मिल रहा है ठीक है तो प्रति दिन लड़का कितने रुपे कमाता है तो मैं यह कह दू पांच दिनों में आपको 800 मिल रहा है तो एक दिन में कितना मिलेगा एक सो साथ रुपे एक दिन में एक सो साथ रुपे मिलने वाला है किलियर है हाँ तो 40 सही एक बढ़ तीन आंसर आ रहे हैं चलिए आंसर दीजिए SSC CGL की शाम को चलती है क्लास स्प्राइट किलियर है बहुत बढ़ बढ़िया 1600, A, A आंसर बिल्कु सही है बहुत बढ़िया अच्छा लग रहा है लाइक करते चलें जो मैं देखना चाता हूँ हाँ मेरे पास गंशाम सिंग का सही आंसर आया है गंशाम सिंग का सही आंसर आया है बिल्कुल चले तो आंसर मेरे पास A आ रहे हैं ज्यादा थर A, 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 A आ गया बहुत बढ़िया तो चीजे समझना हैं आपको अब मैंने 800 बोला आपसे कि एक पुरुष तथा एक लड़का को पांच दिनों तक एक साथ काम करने में 800 रुपे लगते हैं ठीक है पुरुष की कारेचमता लड़की की कारेचमता की दुगनी है तो लड़का प्रति दिन कितने रुपे कमाता है अब आपने इसको इस तरीके से किया है है ना किया है ना अब मैं इसको आपको इस तरीके से भी बताऊंगा और आपके लिए देखो चीजे कितनी आसान हो जाती है आपको समझना इस बात का है बस ठीक है देखो मैंने आपसे क्या बोला था मैंने आपसे एक चीज बोली थी कि जबी भी आपका M1 D1 upon W1 R1 वाला फॉर्मूला लगाना हो तो ये लगाऊना जबी भी आपसे रुपे की बात की गई है लेको concept आपको यही समझाना था मेरको कि हमने वो फॉर्मूला भी सकते हैं वो चीजे भी लगा सकते हैं लेकिन ये भी चीज तो वही है इसमें कोई अंता थोडी ना है तो आपको आसान बनाना है चीजों को घबराना नहीं है तो चीजे ऐसे करनी है देखो आपको पता है एक male है मतलब man है और एक लड़का है बॉय है वो क्या कर रहे है पांच दिनों तक M1 मतलब यह भई एक M1 की जगे कौन कौन आ गए एक लड़का एक आदमी और एक लड़का पांच दिनों तक 800 रुपे में कोई काम कर रहे है ठीक है 800 रुपे में कोई काम कर रहे है काम वही होने वाला है चीजे समझ में आ रही है अब आपसे क्या बोला गया है कि लड़का प्रती दिन कितने में काम करेगा लड़का मतलब boy boy कितने रुपे में काम करेगा रुपे नीचे ही आते है ना दूसरा मैथढ है द्यान से समझ लो रुपे नीचे आते हैं clear है अब आपसे एक चीज और बोली है कि पुरुष की कारेचमता लड़के की कारेचमता की दुगनी है तो मैं ये कह दूँ कि पुरुष की कारेचमता लड़के की कारेचमता की दुगनी है M बराबर 2 भी है यही तो बोला है चीजें आसान बनाओ ना यार चीजे समझ में आनी चाहिए आपको आसान बनेंगी इस तरीके से देखो कितना आसान बन गया कोई भी मैंने इस formula का यूज करना था इसलिए बता रहा हूँ आपको ठीक है देखो अब आपको समझ में आ गया कि m बराबर 2b यहां रख दो तो यहां पे हुजाएगा आपका 3b बटे 800 बराबर ब अपोन कोईशंद मार्क यही आपको निकालना है B से B कट गया तो आपका कोईशंद मार्क बराबर कितना आ जाएगा 800 बटे 15 800 बटे 15 आपका आनसर आजाएगा तो 800 बटे 15 पद्रक कितना हो जाएगा आपका 53 सही एक बटे 3 तिरे पन सही एक बटे 3 आपका अंसरा देगा किलियर हुआ यह मैथड तो मुझे सब बता दें एक साथ कि सर किलियर हो गया है जी हां ठीक है चल्दी से बताएं देखो यह चीजे बहुत आसान है जो आसान चीज है वही आपके लिए काम की है और पता कैसे चलेगा आपके दिमाग में भी तो यह कोशन होगा ना सर हमें पता कैसे चलेगा कि यह फॉर्मूला कब लगाना है और वो चीज कब लगानी है हम उसको पर डे में calculate करने के लिए लगाते हैं और जब हमारे पास कोई पांच दिन का काम है रुपे में दे रखा है तो इसको लगा के देखो हमें बात तो वही है efficiency का मान यहां रखना है क्योंकि यह हमारी छमता ही तो होती है तो समझ में आ गया जी हाँ clear है बहुत बड़िया अब मैं आपको homework दे रहा हूँ homework दे रहा हूँ देखो question number 11 12 13 14 यह आपके homework है 11 12 13 14 अब देखो यह तो homework करना है आपको 4 question जो मैं आपको दे रहा हूँ clear है यह तो आपके homework के question है क्यों क्योंकि आपको जरूरी है practice करना आज आपने time and work पड़ा है अगर आप पढ़ना चाहते हैं आपको चीजे समझ में आ रहे हैं तो question लगाईए सबसे पहली बात कल हम tough level के question लेंगे कल हम hard level के question लेंगे है ना हाँ चले hard level के question लेंगे कलम और उम्मीद आपसे यही है कि आप 4 question का answer comment box में वीडियो खतम होने के बाद देंगे clear है जो भी लोग जोड़े हैं अगर इमानदार है तो देखिए अगर मेहनत आपको करनी है selection आपको लेना है तो प्रियास भी आपको करना पड़ेगा मैं आपको दिशा दिखा सकता हूँ लेकिन सफलता आपको पानी है success आप होगे तो आपको चीजे समझनी चाहिए कि हमें किस तरीकी से prepare करना है ठीक है I hope आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को like जरूर करना जिन्होंने नहीं किया है अभी तक और चैनल को subscribe कर लेना और test series धमाका में जरूर मतलब उसमें अगर आपको लगता है कि आपकी practice को एक अलग level तक ले जाना है तो इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा minimum price पे आपको minimum costing पे चीजे मिल रही है got it guys तो अब आप देख सकते हैं कि हमें motivated रहना है हमेशा चीजों को समझना है कल आपको 11 बजे आना है class daily होती है सौमवाज शुक्रवार जो लोग नए हैं उनसे यही कहूंगा तो यह आपके सामने time table है सारा time table एक बार देख लें railway group D और ALP के लिए मैं classes लेता हूँ आपके लिए हर एक concept को clear करते हैं ठीक है तो फिर मिलते हैं हम कल सुबह 11 बजे तब तक के लिए बाबाए और ध्यान रखना take care और practice पूरी करना और homework के question का answer देना और अच्छा लगे तो like करना बाबाए झाल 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 झाल